नियुजिलेंड के पूर्फ क्रिकेटर क्रिस क्रेश की सेहत को लेकर खबर आई है लाइफ स्फोर्ट सिस्टम पर चल रहे है क्रिस क्रेश की तबियत में पहले से काफी सधार हुआ है Emergency Heart Surgery के बाद अच्छी तरहां रिकरवर करते दिखाई दे रहे हैं हबर है कि उनका life support भी अब हटा दिया गया है जिसके बाद उन्हें अपने परिवार से बात भी की है क्रेंज को हुई दिल की समस्या कि चलते एसी महीने उन्हें सिद्नी के एक hospital में भरती कराया गया था जहां उन्हें एक operation से गुजरना पड़ा था क्रेंज के वकील एरन लॉइड ने एक बयान में इस बात की पुष्टी की है कि सर्जरी के बाद क्रेंज की तवियत पहले से काफी भेतर हुई है और वे अच्छी तरहां recover कर रहे हैं लॉइड ने क्रेंज और उनके परिवार की तरफ से सभी लोगों के support के लिए धन्यवाद कहा है एरन लॉइड ने कहा मुझे बताते वक्त बहुत खुशी हो रही है कि Chris को life support से हटा दिया गया है और वे अब hospital से अपनी family से संपर्थ कर पा रही है लॉइड ने सभी लोगों को क्रेंज के लिए दुआएं मांगने और support करने के लिए शुक्रिया अदा करते हुए कहा क्रेंज और उनका परिवार सभी के समर्थन और शुब कामनाओं के लिए आभारी है साथी उस privacy के लिए भी जो सभी ने उनको दी उनके परिवार की गुजारश है कि इसे ऐसे ही बनाए रखें क्योंकि उनका सारा ध्यान इस समय क्रिस की recovery पर है आपको बता दें कि 50 वर्षे क्रिस क्रेंज पिछले कई सालों से अपनी बीवी और बच्चों के साथ औस्ट्रेलिया के कैनबरा शहर में रहे रही है इसी महिने हुई एक heart problem के बाद क्रेंज को कैनबरा के एक hospital में भर्ती कराया गया था जहां उनकी एक surgery हुई लेकिन उनकी serious हालत को देखते हुए ने Sydney के सेंट विंसेंट hospital में एक और surgery के लिए भेचा गया जिसके बाद से उनकी हालत में काफी सुधार हुआ है क्रेंज नब्बे के दशक में न्यूजिलिंड cricket team के एक बेहद महत्वपूर खेलाडी थे वे एक fast bowling all rounder थे क्रेंज ने साल 1989 से 2006 तक के अपने क्रिकेटिंग करियर में बासत टेस्ट 215 बंडे और दो T20 माच खेले बल्ले बाजी की बात करें तो क्रेंज ने बासत टेस्ट में 35.54 की और पांच शतक जड़े महीं 215 बंडे मुकाबलों में 29.46 की और चार शतक जमाए है के इन बाजी की अगर हम बात करें तो उनके नाम टेस्ट में 218 बंडे में 201 विकेट है आपके लिए हबर लिखी है हमारे साती विपनने मेरा नाम है दिव्यांशी देखते रहिए दीलललटो शुक्रिया